जम्मू कश्मीर में पिछले पाँच दिनों से लगातार हो रही बारिश से राज्य के कई इलाकों में बाढ़ की स्थिति गंभीर हो गई है। पिछले छह दशक में आई अब तक की सबसे खतरनाक बाढ़ में आज 11 और लोगों की मौत हो गई। इसी के साथ राज्य में मरने वालों का आंकड़ा 100 की संख्या पार कर गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस प्राकृतिक घटना पर संवेदना व्यक्त की है। साथ ही प्रधानमंत्री राहत कोष से बाढ़ में मारे गए लोगों के परिजनों को दो लाख रुपए और घायलों को पचास हजार रुपए की सहायता दी जाएगी। इस बीच केंद्रीय गृह मंत्री Rajnath Singh ने आज जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला से मुलाकात की और राज्य में बाढ़ की स्थिति का जायजा लिया। गृह मंत्री ने मुख्यमंत्री को आश्वासन दिया कि इस मुश्किल घड़ी में केंद्र राज्य सरकार के साथ मजबूती से खड़ा है।
हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी जम्मू कश्मीर में बाढ़ से प्रभावित जनता के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की है और उन्होंने मुझसे कहा कि इस बाढ़ के कारण जिन लोगों की जानें गई हैं, उनके जो नज़दीकी रिश्ते के लोग हों, उनको कम से कम प्रधानमंत्री राहत कोष से दो लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी और जो घायल हुए हैं उन्हें पचास हजार रुपए की सहायता दी जाएगी।
उमर खुद गृहमंत्री Rajnath Singh और कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह को श्रीनगर शहर की पानी से भरी सड़कों पर लेकर गए। इसके बाद गृहमंत्री ने प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह के साथ बाढ़ प्रभावित इलाकों का हवाई सर्वेक्षण भी किया। Rajnath Singh ने कहा कि एक अंतर मंत्रालयी दल राज्य में हुए नुकसान का आकलन करने के लिए भेजा जाएगा और जम्मू कश्मीर इस आपदा से निपटने के लिए राज्य आपदा राहत फंड से 1100 करोड़ रुपए का इस्तेमाल कर सकता है। गृहमंत्री ने संवाददाताओं से बातचीत करते हुए कहा कि अब तक 60 सालों में राज्य में ये सबसे बड़ी त्रासदी है। साथ ही गृहमंत्री ने राज्य सरकार को हर संभव मदद का भरोसा भी दिलाया है।
तबाही का मंजर फ्लड के कारण ऐसा मैंने नहीं देखा था किसी शहर में जो आज मैंने देखा है। यहाँ पर घरों के अंदर पानी घुस गया है और जब शहर की में इस प्रकार की तबाही है तो रूरल एरियाज में किस प्रकार की तबाही होगी, इसका सहज ही अनुमान लगाया जा सकता है। जम्मू में भी ऐसे ही हालात काफ़ी बदतर हो चुके हैं। मैं जम्मू कश्मीर में इसलिए आया हूं कि यहाँ के लोगों को एश्योर करना चाहता हूं और यहाँ की स्टेट गवर्नमेंट और यहाँ के चीफ मिनिस्टर जनाब उमर अब्दुल्ला साहब को एश्योर करना चाहता हूं कि जम्मू कश्मीर के साथ इस क्राइसिस में सेंट्रल गवर्नमेंट पूरी तरह से खड़ी है।
हम पूरी तरह से स्टेट गवर्नमेंट की मदद करने को तैयार हैं। मैक्सिमम रिलीफ जो जम्मू कश्मीर की जनता को प्रोवाइड की जा सकती है वो उसको कराने की कोशिश यहाँ की गवर्नमेंट भी कर रही है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी पूरी मदद करेगी।
वहीं दूसरी ओर कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद ने प्रधानमंत्री से फोन पर बातचीत कर जम्मू कश्मीर में आई बाढ़ को राष्ट्रीय आपदा घोषित करने की मांग की है। लगातार हो रही बारिश के चलते सभी बड़ी और छोटी नदियाँ उफान पर हैं। राहत और बचावकर्मी हजारों लोगों को सुरक्षित निकालने के काम में जी जान से जुटी हुई है। जम्मू कश्मीर के उधमपुर जिले में भारी बारिश के बाद हुए भूस्खलन की वजह से मकान ढह जाने की दो अलग अलग घटनाओं में सात लोगों की मौत हो गई और एक महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। लगातार हो रही बारिश के चलते सभी बड़ी और छोटी नदियाँ उफान पर हैं। झेलम नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है और पुलवामा में तो नदी का तटबंध भी टूट गया है। इसके चलते दक्षिण श्रीनगर के निचले इलाकों में रहने वाले लोगों के लिए अधिकारियों ने रेड अलर्ट जारी किया है। मध्य कश्मीर में सिंधु नदी का जलस्तर बढ़ने के साथ इसके आसपास रहने वाले लोगों को सुरक्षित जगहों पर जाने को कहा गया है। राज्य में कई नदियाँ खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। जम्मू कश्मीर में पिछले कुछ दिनों के दौरान बाढ़ की स्थिति काफी बिगड़ गई है। कई नदियाँ खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। पुलवामा, अनंतनाग और कुलगाम जिले का अधिकतर हिस्सा बाढ़ की चपेट में है। शोपियां जिले के रामबियरा धारा में भी जलस्तर तेजी से बढ़ा है। राजौरी, रियासी और उधमपुर जिले में भी बाढ़ की स्थिति भयावह बनी हुई है। राहत और बचाव कार्य में प्रशासन की मदद के लिए सेना, वायुसेना और राष्ट्रीय आपदा कार्यबल को बुलाया गया है। अब तक सात हजार से अधिक लोगों को बचाया जा चुका है। खराब मौसम की वजह से कश्मीर विश्वविद्यालय ने सभी परीक्षाएँ 10 सितंबर तक के लिए स्थगित कर दी हैं। Bureau report, DD news.